वाहिगुची का खाल सा वाहिगुची की फते तान सहभ श्रीगुर कोबिन सिंग जी ते जीवन तो सानु अनिका परकार दी जाच मिल दी है इसे परकार एक समय गुरू सहभ जी बहल बल तो चल के कोब पर सिंग राम पिंट जाद गुरू जी आए तब पंचा ने प्रेम नाड महराजी नू उसे पिंट ही उतार लिया काफी समय तो बर्खा ना होन कारण उस इलाके विच काल पे आ होया सी नंबर दारा ने एक जगा सारे लशकर नू लंगर देंड दी पहुंचना देख गुरू सहभ जी ते परशादेली रसद दा इंतजाम गीता हते होर सब सिखानू एक एक दो दो कर प्रतिकर बन देता उस पांत लोकाने गुरू के सिखानू कर ले जाके जतना भी हो सकया परशादाश काया जाद सिख परशादाश चाके आये तक गुरू सहभ जी ने पुछया पाई सिखो किसक पर कारदे पोजन चाके आये हो तक किसे ने ठाठ दी, किसे ने बाजरे दी, किसे ने जवार दी, किसे ने शोलियां दी, किसे ने मोठा दी, बे पसंदी नाल ना कचड़ागे दसे एक पाई गज्जा सिंग ते मैं लागर सिंग ने आख्या गुरू सहेव असीता अत्ती उत्तम स्वादिक पदार्थ शक्के आए हां जो कदी नहीं शक्के ए बात पिंडवाले ने सुनके आख्या पाथशा ए दोमे सिक चूट बोल दे हन जेना देकार ए प्रशादा शकन गेसान ओहना देकार तक कोई वस्तू है ही नहीं जद ओहना नू आपी फाके पेहन ता ओ एहना नू की शकान गे गुरू सहव जी ने शिकोन वाले नू पुछया ता उसने प्रेम वसो के नेतर पर के शर्मिंदे होके बेंती कीती सचे पाथशा तुसी ता कट-कट दे जानन वाले हो साथों कोई सेवा नहीं होई क्यूंकि साठे कर ता कोई वस्तू शकान वास्ते है ही नहीं सी केवल सुकियां पीलू ते जंड फलियां सान ओ कोरे ठीकरे चपियों के इना संतोखी सिखान उसे का देतियां हन इशाक के असीस दे के चले आए हन ए बात सुनके संगत अते नकर दे निवासी लोग हके बके रहेगे गुरू सहफ जी ने नेतर पर के आख्या तान सिखी तान सिखी तिन वार कहके बचन कीते सती ते संतोखी खाए ताहो ना नकदर दिदार समाए पाई सिखो एसे दा नाम खंडियों तिखी वालो निकी गुरू की सिखी है जे कोई पदार्त हुंडे होई बहेगमा सिखा सादा नू चंगे पोजन ना शिकावे उसनू आते गरीव नू चिखना चोखा चोहन वाले नू बराबर दिकार है सच्चा सिख मर्द हो ही है जो आपने वितन सार्शिकावे आते संतोखी सत्पुर्ख हो ही है जो मिस्से रुखे नू अमरित गर के मने एहो जेहे सचे तरमियां सत्या संतोखियां दे आसर ही जमीन आसमन ख़ड़ा है एहो तर्म तोलद्या का पूत इस तर्तिन चुकी खड़ा है एहो जेहे आतम संतोखियां तो सड़ा निर्मला पंथपर सिद्ध होएगा गुरू जी ने उस पिंड़दे बहल बला लोकानू चंगे जवान लड़ाके बने ठणे देख के आखेया सूर बीर बनो तुरकानू संगारो नोकरी गुरू के करो लो उहना ने गुरू सहफ जी रे बचन सुनके अग़ों आखेया असी हजारां रूपे ताड़े मार के लेओं दे हां नोकरी क्यूं करिये सचे पाथशाने आखेया ताड़ भी मारो कारवी रहो पर गुरू के बचन विचवर तो उहना ने मंजूर कीता इस परकार गुरू सहफ जी ने कर आयन परशादा शिकान आखे किसे गरीब लिख कर जाके कि में परशादा शकना है हाथे किस तरह उस जा आदर सत्कार करना है गुरू सहफ जीने अपने जीवन विचों सिखानू बहुत सोनी जाच दिती है आओ जित्ते असी साखियां सरवन कर दे हां उते ही गुरू सहवजी दे जीवन तों असी कुछ ना कुछ अपने जीवन विच अपनाईए तां जो साड़ा जीवन सफला हो सके वाहे कुर्ची का खाल सा वाहे कुर्ची की पते